नमस्का, तो आज आपे Midea heading phone finance stock के बारे में बात करने वाले और लेडरे सबणेट ही आपे देखनी वाले सबसे पहले हम लोग news के उपर नजर डालते है news की बात की जाए तो recently आप देख से थे की नजर डाल सकते है कि कोई खास update या news नजर नहीं आ रही है फिर चाट के उपर नजर डाली जाए तो आप देख से थे की stock में volume से भी इतने खास नजर नहीं आ रहे volume अच्छे खास से आते तो volatility नजर आ जाती stock के नर और उससे के साथ positive volumes आते तो strong momentum generate हो पाती तो देख से थे की पिछले कई बार से याप पर देखा जाए तो 200 level के क्रिवन जाके stock ने resistance लिये थे तो recently भी देख से थे की stock उपर की दरब जाता है तो 200 level पर resistance लगने की chance बन सकते है पर यहाँ पर volume सच्छे खास से आ जाए अच्छे quantity के साथ आ जाए तो strong breakout भी मिल सकता है 200 level को और उपर जाने की जो chance से और भी बढ़ सकते है stock के अंदर